जब जब अपात्रों के हाथ में सत्ता आई, जब जब अपात्रों के हाथ में कुर्सियाँ आईं, जब जब अपात्रों के हाथ में पावर आया, तब तब अराजकता हुई, तब तब नकारात्मकता फैली, तब तब अपमानवीयता फैली, तब तब मानवता का ह्रास हुआ, तब तब मानव सभ्यता पर करारा प्रहार हुआ। यदि इस प्रकार ही चलता रहा तो मानव सभ्यता विनाश की ओर बहुत तेजी से बढ़ ही रही है। अपात्रों को रोकने के लिए, अपात्रों के हाथ में सत्ता जाने से रोकने के लिए हिंसा, खून खराबा करने वाले लोगों के हाथ में सत्ता जाए, उससे पहले मानवतावादी, सकारात्मक एवं शांतिपूर्ण गतिविधियों से ओतप्रोत लोगों को आगे आना होगा। शांतिपूर्ण लोगों को आगे आना ही होगा, तभी इस नकारात्मकता का तोड़ निकाला जा सकता है। अन्यथा इसी प्रकार से अराजकता, अमानवीयता अपनी चरम स्थिति तक पहुँचती ही रहेगी एवं सज्जन लोग भुगतते ही रहेंगे।